अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. I hope all of you are good. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ how to apply the different kinds of eyeliner in a easy way. तो अगर आप में से कोई beginner है या ऑलरेडी जो है वो eyeliner अप्लाई करता है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि मैं बीच बीच में शेयर करूंगी tips and techniques जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने लगी हैं। आप अगर beginner हैं तो आप eyeliner को इजीली कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या स्टेप्स फॉलो करें तो आप इजीली eyeliner जो है वो लगा सकते हैं अपनी आईज के ऊपर। और जैसा कि ईद आ रही है तो मैंने सोचा कि आजकल ट्रेंड है डिफरेंट कलर के eyeliner लगाने का, तो मैं वो भी आपको इजी तरीका बताऊंगी कि आप डिफरेंट डिफरेंट eyeliner परचेज मत करें मार्केट से, जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव पड़ते हैं। आप एक ही किसी चीज को यूज करके अपने डिफरेंट कलर के eyeliner अपने सूट से मैचिंग कैसे लगा सकते हैं। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखना है क्योंकि मैं शेयर करने लगी हूँ tips and technique. सबसे पहली चीज जो कि आपको पता होनी चाहिए कि अगर आप beginner हैं तो आप जो है वो eyeliner लगाने के लिए मार्केट में पेन्स मिलते हैं, पेंसिल्स मिलती हैं और डिफरेंट, ताकि आपको पता हो कि आपने ड्रॉ कैसे करना है। आप पेन्स या वो पेंसिल या मार्कर्स लेकर eyeliner के आप उनसे प्रैक्टिस करें अपनी आंख के ऊपर। एक बार नहीं सही लगेगा, दो बार नहीं लगेगा, लेकिन practice makes a man perfect. तो आप जैसे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप eyeliner लगाना सीख लेंगे। ये सिर्फ जो है वो आपके विल के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना शौक है eyeliner लगाने का। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा शौक होता है eyeliner लगाने का, जैसे कि मुझे बहुत शौक है eyeliner लगाने का, इसलिए मैंने इजीली सीख लिया था। तो आप अगर वो पेन्स और पेंसिल लेके उससे प्रैक्टिस करें तो आप जो है वो बहुत जल्दी ब्रश के साथ eyeliner और किसी भी किस्म के ब्रश के साथ eyeliner लगाना सीख सकते हैं। तो अपनी प्रैक्टिस को बेहतर बनाने के लिए, अपने आप को बेहतर बनाने के लिए अगर आपको पेन्स या पेंसिल लेने पड़ते हैं eyeliner के लिए तो वो आप लाजमी लें। उसके अलावा eyeliner लगाने के लिए सबसे बेस्ट जो है वो ब्रशेज होते हैं, ये वाले जो कि बिल्कुल स्मूथ होते हैं। ये ब्रशेज जो है वो एंगल्ड eyeliner ब्रश है। इसके ये जो है ब्रश एक eyeliner ब्रश किट में से निकला है, जिसमें चार डिफरेंट तरह के जो है वो ब्रशेज हैं इगशोज के। इसकी फुल डिटेल वीडियो और इसका रिव्यू मैंने अपने चैनल के ऊपर शेयर किया हुआ है, तो आप लोग वो भी जाकर देखें। अगर आपको ये बाय करना है, प्रोडक्ट का लिंक भी मैंने दिया हुआ है, तो आप वो भी बाय कर सकते हैं। तो इस ब्रश के साथ हम डिफरेंट तरह का eyeliner कैसे अप्लाई करते हैं तो हम उसको स्टार्ट करते हैं। दूसरी चीज, अगर आप लोग बिगनर्स हैं या आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा डिफाइन eyeliner लगाना है तो इस तरह की जो टेप्स हैं वो मार्केट में आती हैं, कहते हैं वॉशी टेप्स या नॉर्मल जो आप स्कॉच टेप होती है, आप उसको लेकर अपनी आई पे लगा सकते हैं। क्योंकि मैं जो है वो क्वाइट वेल हूँ eyeliner अप्लाई करने में, तो मुझे इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, तो मैं अभी इसको अप्लाई नहीं करूंगी। लेकिन बिगनर्स जो है वो इसको यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही कोई एक्सपेंसिव नहीं होती, बहुत ही चीप सी होती है, तो आप लोग इजीली बाय कर सकते हैं। इन ब्रशेस से आप कोई भी कोल eyeliner जो होता है, ये केक बेस eyeliner, इनको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आज हमारा मेन फोकस है कि eyeliner को अप्लाई कैसे करना है इजीली और coloured eyeliner कैसे अप्लाई करना है, तो हम उसी पे रहते हैं। तो ये कोल वाला eyeliner भी उसी तरीके से अप्लाई होगा।
सबसे मेन चीज, अगर आपने अपने सूट से मैचिंग eyeliner अप्लाई करना है, जैसे ये मेरे ड्रेस में कुछ ऑरेंज कलर आ रहा है और कुछ सिल्वर, तो हम सबसे पहले अपनी एक आंख पे सिल्वर eyeliner अप्लाई करेंगे। तो उसका सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप डिफरेंट डिफरेंट कलर के आईलाइनर्स मत बाय करें। आपके पास अगर कोई भी आई शेडो पैलेट है घर घर में, आप उसको लें। तो मैं देख लेती हूँ कि इसमें से कौन सी वाली जो है वो सिल्वर शेड के लिए बेस्ट रहेगी। इसमें तो कोई सिल्वर शेड नहीं है तो हम इसको कर देते हैं बंद। इसमें भी नहीं है तो हम इसको भी करते हैं। इसमें जो है वो ऑरेंज शेड हम फाइंड कर लेते हैं। सिल्वर इन पैलेट्स में नहीं है अभी अवेलेबल, तो हम ऑरेंज शेड लगाने के लिए हम आम, ये वाला जो है वो डार्क दिस वन, हम इसको जो है वो, या दिस वन ऑरेंजिश, मैं इसको लूंगी। इसका बेहतरीन तरीका है कि आप पैलेट में से कोई भी कलर चूज कर लें। मैंने ये वाला कलर चूज किया है। उसके बाद इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि आप इसके ऊपर अप्लाई करेंगे कोई भी सेटिंग स्प्रे। आपको मेकअप स्प्रे यूज नहीं करना, आपको सेटिंग स्प्रे यूज करना है ना। बिल्कुल कुछ लोग होते हैं वो पानी के साथ जो है वो इसको आई शेड को गीला करते हैं और लगाते हैं, वो कुछ टाइम के बाद जो है स्मज हो जाता है और वो वैसी लुक नहीं देता, वो सारा मिक्सअप हो जाता है। उस चीज से बचने के लिए आपको चाहिए कि आप सेटिंग स्प्रे जो है वो लें। तो एक पंप जो है वो सेटिंग स्प्रे का मैं अपने कलर्स के ऊपर कर दूंगी, आई शेड के ऊपर, और हम अप्लाई करेंगे ब्रश के ऊपर। और अब हम इसको अप्लाई करेंगे अपनी आंख के ऊपर, जिसके लिए मुझे चाहिए मिरर। तो मैं साथ ही आपके साथ शेयर करने लगी हूँ टिप कि आप इजीली जो है वो eyeliner कैसे लगा सकते हैं। मैं अपनी राइट आई पे जो है वो सबसे पहले फोकस करूंगी। इसमें मैं ऑरेंज eyeliner अप्लाई करने लगी। तो इसमें टिप ये है सबसे इजी, जो कि बिगनर्स के लिए भी काम आएगी, कि आप एक एंगल्ड ब्रश लें, उस पर प्रोडक्ट अप्लाई करें। सबसे पहले आपने ब्रश को जो है वो टिल्ट करना है और आउटर साइड पे पुल करना है, ताकि एक विंग क्रिएट हो जाए, एक लाइन कॉर्नर क्रिएट हो जाए। जब आप इसको क्रिएट कर लेंगे उसके बाद आपने ब्रश को टर्न अराउंड करना है अगेन, एंड इस विंग को आपने इनर साइड पे पुल करना है। यूं आपने जब इसको खींच लिया, दोबारा से प्रोडक्ट थोड़ा सा लेंगे। अब आपने देखें इसको जो है वो अगर क्लोज लुक में मैं दिखा दूं, आपने इसको खींच के कंप्लीट लाइन को कर देना है। अब just you need to fill this. आपका eyeliner जो है वो अप्लाई हो गया है, आपने इस कलर को फिल करना है।
और इनर कॉर्नर्स पे भी बहुत ही थिन लाइन ड्रॉ करके इसको लिंक कर देना है। ये देखें कितना इजीली जो है वो eyeliner अप्लाई हो गया है। ये देखें, इसी तरह अगर मैं अपनी सेकंड आई पे किसी और कलर का eyeliner अप्लाई करूं तो आप अगर इस विंग को बड़ा करना चाहें तो आप इसको खींच के और बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे बेस्ट एंड इजी तरीका है अपने eyeliner को अप्लाई करने का। अब मैं अपनी लेफ्ट आई पे एक प्रोमिनेंट कलर अप्लाई करना चाहती हूँ, तो ये ग्रीन या ब्लू, आई थिंक ब्लू करते हैं ये वाला अप्लाई। इस पे करेंगे थोड़ा सा मेकअप स्प्रे का पंप, इसको लूंगी मैं अपने ब्रश के ऊपर। अगेन मैं आपको लेफ्ट साइड पे यही प्रोसेस जो है वो रिपीट करके दिखाऊंगी कि आपने सबसे पहले ब्रश को करना है टिल्ट और एक विंग जो है वो ड्रॉ कर लेना है। विंग कितना लंबा हो ये आपके मर्जी के ऊपर होता है कि आपने कितना लंबा विंग जो है वो रखना है अपने eyeliner का। अब इसी विंग को मैं ब्रश को करूंगी टर्न अराउंड और इसी विंग को हम कर लेंगे पुल, ठीक है। ये देखें ब्लू कलर का eyeliner कितने इजीली जो है वो अप्लाई हो गया है। अब मैं इसको कर लेती हूँ जस्ट फिल। ये देखें कितने इजीली जो है वो ये ब्लू कलर का eyeliner भी अप्लाई हो गया है। तो सबसे इजी तरीका है ये eyeliner को अप्लाई करने का कि पहले आप एक विंग ड्रॉ करें, उस विंग को जो है वो इनर साइड पर पुल करें। इसी तरह अगर आपने सिंपल eyeliner, eyeliner लगाना है इसी एंगल ब्रश के साथ तो मैं वो भी आपसे शेयर करती हूँ। अब बात कर लेते हैं कि सिंपल eyeliner अगर आपने अप्लाई करना है विदाउट एनी विंग तो आप वो कैसे अप्लाई करेंगे। इसमें कुछ छोटी छोटी tips हैं, अगर स्टेप्स हैं, अगर आप इनको फॉलो करें तो आप इजीली जो है वो eyeliner अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने केक लाइनर ले लेना है या मार्कर लाइनर ले लेना है। तो उसमें आपने ब्रश को अपने डिप करना है, अप्लाई करना है प्रोडक्ट। मैं यहाँ पे अभी सिंपल जो है वो ब्लैक eyeliner जो है वो यूज कर रही हूँ।
प्रोडक्ट ले लिया आपने। सिंपल eyeliner अप्लाई करने के लिए सबसे पहली टिप ये है कि आपने कुछ भी जो है वो टेंशन नहीं लेनी, बिल्कुल आपकी आंखें जो है वो कांप ना रही हो। आपने मिरर को थोड़ा नीचे रखना है अपने, ताकि आप नीचे देखने में आसानी हो आपको। ये मेरे हाथ में मिरर है, मैं इसको थोड़ा नीचे की तरफ रखूंगी। और ब्रश आप किसी भी तरह पकड़ लें, चाहे एंगल ब्रश है चाहे नॉर्मल टिप वाला ब्रश है, आप ब्रश लें और स्टार्ट फ्रॉम द मिडल छोटे छोटे जो है वो ड्रॉ करें आप, लाइक छोटी छोटी लाइंस ड्रॉ करें अपनी आई लिड के साथ। इसी तरह इन लाइंस को आप ज्वाइन करते जाएं। और फिर पहले जब आपकी इनर साइड जो है वो कंप्लीट हो जाए, छोटी छोटी लाइंस ड्रॉ करने के बाद उसको आप ज्वाइन कर लें और उसके बाद आपने अपने कॉर्नर्स जो है वो नीट करने हैं, क्योंकि हमें विंग नहीं बनाना, लेकिन आंख की पूरी लिड के ऊपर हमें liner अप्लाई करना है, तो हम इसको ज्वाइन कर लेते हैं। ये देखें कितने इजीली और आराम से within the seconds eyeliner apply हो गया। लाइक अगर आपको नॉर्मल eyeliner लगाना है तो आप पहले छोटी छोटी लाइंस जो है वो ड्रॉ करें एंड देन उसको आप कंबाइन कर दें और उसको नीट कर लें। सबसे इजी तरीका है ये eyeliner लगाने का। एक और टिप कि अगर आपको जो है वो न्यूड eyeliner अप्लाई करना है तो आप किसी भी कोई भी न्यूड पेंसिल जो आप इनर साइड पे अपनी आईज के लगाते हैं, इसी ब्रश से आप इनर साइड पे जो है वो न्यूड पेंसिल लगा सकते हैं यूं पकड़ के और just draw with your brush, ठीक है। और अगर आपने न्यूड ही eyeliner जो है वो अपनी आईज के लिड पे लगाना है तो कोई भी आप इसी तरह की पेंसिल या टीवी की ये पेंट स्टिक जो होती है आप उसको ब्रश पे लें प्रोडक्ट और उसको अप्लाई कर दें अपने eyeliner के तौर पे। तो ये भी बहुत ही अच्छी टिप है, इजी है कि आपको डिफरेंट तरह के जो है वो लाइनर्स बाय नहीं करने पड़ते। और टीवी की पेंट स्टिक अगर आपके पास है तो आप इसको किस तरह फाइव डिफरेंट वेज में यूज कर सकते हैं, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो जो है अपने चैनल पर डाली हुई है, उसका लिंक मैं नीचे शेयर कर दूंगी, तो आप उस वीडियो को भी जरूर चेक कीजिएगा। बहुत ही हेल्पफुल है वो वीडियो आपके लिए कि आप एक ही टीवी पेंट स्टिक से पांच डिफरेंट काइंड्स ऑफ मेकअप कैसे कर सकते हैं। तो ये थी जी आज की वीडियो, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप में से कौन कौन जो है वो coloured eyeliner को पसंद करता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगी तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा।